हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं पालक पनीर पालक पनीर के तो बहुत तरीकित होते बनाने के लेकिन मैं आज आपके लिए लेकिया है यह एकड़ अलग तरीका और बहुत ही सिंपल असान है आपको पसंद आएगी आप विडियो को पूरा देखिए और पसंद आए तो ट्राइ भी करें मुझे कमेंड करके बता है कि आपको रेसिपी कैसी लगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने दो बंच पालक लिया है दो गड़्डी पालक को अच्छी तरीकी से धोके साफ कर लिया है और यह थोड़े से पतले कच्छे वाले हैं मोटे नहीं है मोटे वाले हो तो दंडिया निकाल दे आप उसकी मोटी अब इसे हम बॉल करेंगे तो बॉल करने के लिए हम पानी गरम करने के लिए रखेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और पानी जब अच्छे से बॉल हो जाए फिर उसमें हम पालक डालेंगे पाल को निकाल लिए अब इसे ठंडा करके हम इसके पेष्ट बना लेंगे तो आप देख सकते हैं पालक का पेष्ट तयार हो गया है अब इसे साइड में रखते हैं और इसी तरीके से मैंने तीन टमाटर को पीस के पेष्ट बना लिया है चली हमारा पेष्ट तयार है अब मैंने आ दालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, सब मैंने आदी छोटी चमच ली है, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, कस्मीरी रेड चिली पाउडर ली है, ये तिखा कम होता है, नमक थोड़ा सा लेंगे, क्योंकि हम ग्रेवी में भी यूज करने वाले हैं, थोड़ा से इसमें कसूरी मिति लेंगे, और इन सब को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, तो दिखिए, एक अच्छा सा मसाला बनके तयार हो गया है, अब हमें क्या करना है, इसमें हम डाल देंगे पनीर, और जो पनीर है, इसमें अच्छी तरीके से मसाले से कोड करके, इसे हम रख देंगे 5-10 मिनट के लिए side में तो यहाँ पर पनीर को इस तरीके से डाल देंगे और पनीर थोड़ा soft होता है तो पहले आप थोड़ा से इसे mix करते रहें और इस तरीके से सारे पनीर add कर दें और इस तरीके से हमें cover कर लेना है सारे मसाले को पनीर के उपर से हमें लपट लेना अची तरीके से तो हलके हाथों से करेंगे और यह देखिए मसालों से अची तरीके से कोट हो गया है अब इसे हम रख देते हैं साइड में 10 मिनट बाद इसे आगे की प्रोसेस करेंगे तो 10 मिनट हो चुके हैं अब हमें क्या क जाली ले लेना इसके उपर थोड़ा सा तेल लगा के चिकना कर लेना है और इसके उपर हम पनीर को रख देंगे और फ्लेम को अभी लो रखेंगे और इसे तेल लगाना बहुत जरूरी है नहीं तो क्या होगा पनीर नो उसके उपर चिपक जाएगा निकलेगा नहीं तो यह बर्तावरा बनाने यह जाली यूज करते हैं है इस तरीके से पनीर को एक एकर की आग सaciónीय अच्छ ऑँछा रता है इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो देखे इस तरीके से यासानी से तेल लगाने से क्या होगा पनीर इसकी ओपर चिपकेगा नहीं तो इस पात का ध्यान लखे आप पनीर को पहले जो जाली है उसे तेल लगा के चिकना कर ले तो देखे पनीर अची तरीके से सीख चुका ह पनीर तो तयार हो गया है अब इसे हम रखते है साइड में और हम तड़का लगाएंगे तो यहां पर एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे तेल थोड़ा गरम होने गवाद इसमें डालेंगे चोटी चमच जीरा और एक तेजपत्ता अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे अब इसमें हम डालेंगे पारी कटा हुआ अद्रक अगर आप लैसुन का ना पसंद करते हैं तो आप यहां पर लैसुन भी डाल सकते हैं और अद्रक को थोड़ा सा हम भून लेते हैं अद्रक थोड़ा सा फ्राई हो गया है अब इसमें हम डाल देते हैं सुखे मसाले तो फ कम या जादा कर सकते हैं जैसा आपको पसंदो तो चलिए मसाले भी भून चुके हैं अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर का पेस्ट जो हमने पीस के रखा है इसे भी डाल देते हैं और इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और साथ में थोड़ा सा पानी डा लेना है आप चाहें तो डखके भी पका सकते हैं इसे खुले में भी पका सकते हैं जब तक मसालों में से तेल अलग ना हो जाए तब तक हमें टमाटर और मसालों को भून लेना है तो चलिए एक से दो मिनट के लिए हम इसे डखके पका लेते हैं जल्दी पक जाता है भी डाल देते हैं और अच्छी तरीके से मेक्स करेंगे और पालक पेश्ट को थोड़ी दिर पकाना है अभी हम इसमें पनी नहीं डालेंगे थोड़ी दिर पकाने के बाद ही डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी भी साथ में डाल देते हैं क्योंकि मेक्सिजार में बहुत सार लग सकते हैं हाथ बाद जल सकता है तो इसे धक्के ही पकाए तो पाला कोई पका लिये है अब इसमें नमक स्वादानुसार एड़ करेंगे और अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे घर की मलाई जो घर की मलाई होती है न दूद में से उपर से निकाल कर रखते हैं वो मलाई डालेंगे आप चाहें तो आपर क्रीम भी डाल सकते हैं तो मैंने यह पर दो चमच लिया है अब इसके बाद मापनी पम तरवी कि या प्रक्राइब परने और ज़रुदि सेचे में ने पलें Кशा वाक प्टले मीकस हमें इसमें यह दालने के पनीर के लिए करेंगा यह दाल मुरस्के junta राघंगी जरूरत नहीं, चार से पांच मिनुट में हमारी सबजी बनके तयार हो जाएगी, बस फ्लेवर सब चीजों का एक साथ मिक्स हो जाए, तो देखिए हमारी पालक पनीर की सबजी बनके तयार हो गई है, तो लीजे पालक पनीर की सबजी बनके तयार हो गई है, आप इसी रोटी में बारी कटा हुआ अध्रक डालूंगी और थोड़ी सी क्रीम डालूंगी आप इसके वेगर भी खा सकते हैं बस में से गानिश करने के लिए उपर से मैं डाल रही हूं बाकी यह सोब ऑप्शनल है आप इसे तरी के से खाना चाहें खा सकते हैं सिंपल सी है बहुत आसान है आ आप मुझे फेस्बूक इस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं लिंक आपको डिस्किप्शन में मिल जाएगा तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें मुझे सपोर्ट करें तब तक के लिए बाइ-बाइ-थैंक यू फॉर